Hello friends, welcome back to my channel Aadiculturalworld. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। साथ ही साथ हमने कान्हा जी के लिए ये प्यारी सी कैप भी बनाई है और ये जो ड्रेस है ना वो हमने मात्र पाँच रुपये में बनाई है। तो सबसे पहले मैं कान्हा जी को ये पोशाक पहना कर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने लड्डू गोपाल जी को ये सुंदर सी पोशाक पहनाई है और आप देख सकते हैं हमारे कान्हा जी इस ड्रेस को पहनकर कितने अच्छे लग रहे हैं। इसका लुक भी बहुत अच्छा आया है। मैंने एकदम सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप भी आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकें। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने देखिए यहाँ पे रुमाल ले लिया है, पर हमने आज पूरा रुमाल नहीं लिया है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने सिर्फ आधा रुमाल यूज़ किया है ये ड्रेस बनाने के लिए, क्योंकि मैंने पहले कान्हा जी के लिए पोशाक बनाई थी रुमाल से, जिसमें मैंने सिर्फ आधे रुमाल से कान्हा जी की पोशाक बनाना बताया था और ये आधा रुमाल बच गया था। तो आज मैं सिर्फ आधे रुमाल का यूज़ करके फिर से आपको कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी पोशाक बनाना बताऊंगी। यानी कि दस रुपए के सिर्फ एक रुमाल से आप कान्हा जी के लिए दो पोशाक बहुत ही आसानी से बनाकर पहना सकते हैं। अब सबसे पहले हम कान्हा जी के लिए धोती बनाएंगे। तो देखिए यहाँ नीचे की तरफ से जो इंटरलॉक वाली साइड है ना, उधर से हमें मेज़र करके इसको कट करना है। तो इस तरीके से हमें मेज़र करना है और थ्री इंच यानी कि तीन इंच पे मार्किंग करनी है और इधर की तरफ से भी हम मेज़र करके थ्री इंच पे मार्किंग करेंगे। अब ये दो मार्किंग हमने कर ली है, तो यहाँ पे जो मार्किंग है यहाँ से भी हम मेज़र करेंगे और तीन इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे। फिर इधर की तरफ से भी एक बार मेज़र करके देख लेंगे, एकदम बराबर होना चाहिए, तीन इंच पे आना चाहिए। अब हमें सारी मार्किंग्स को मिला लेना है और एक चौकोर पीस हम कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एक पीस कट कर लिया है और नीचे की तरफ से यहाँ से यहाँ तक हमने ये इंटरलॉक वाली साइड रखी है जिससे कि ड्रेस का लुक अच्छा लगेगा। अब जो दूसरा पीस हम कट करेंगे उसको हमें इधर से कट करना है, बीच में से नहीं कट करेंगे हम, क्योंकि हमें दो तरफ से इंटरलॉक वाली साइड चाहिए, इसीलिए दूसरे कॉर्नर पे हम इस तरीके से बराबर करते हुए रखेंगे और एक पीस और कट कर लेंगे।
दूसरा पीस भी हमने कट करके निकाल लिया है। और अब देखिए यहाँ पे जो थोड़ा सा कपड़ा बचा हुआ है इसको अभी हम साइड में रखेंगे, क्योंकि हमें कान्हा जी के लिए कैप और चोली भी बनानी है, तो इसको अभी हम साइड में रखते हैं। ये जो दो पीसेस हमने कट किए हैं तो इंटरलॉक वाली साइड हमें नीचे से रखना है और इधर की तरफ से मेज़र करते हुए हम डेढ़ इंच यानी कि 1.5 इंच पे मार्किंग कर लेंगे दोनों तरफ से, जिससे कि हमें प्लेट डालने में आसानी रहेगी और प्लेट्स एकदम बराबर भी पड़ेंगे। तो दोनों तरफ से मार्किंग करने के बाद अब ये जो हमने मार्किंग की है यहीं से हम फोल्ड करेंगे इसको और ऐसे सेंटर में ले जाके रखेंगे। फिर इधर की तरफ से भी हमने जो मार्किंग की है यहाँ से हमें कपड़े को फोल्ड करना है और सेंटर में ले जाके हल्का सा एक के ऊपर एक करके रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। हल्का सा हमने इस तरीके से रखा है सेंटर में और अब सिलाई लगाकर हमें दोनों प्लेट्स को जॉइंट कर लेना है। दोनों तरफ से प्लेट्स डालते हुए हमने सिलाई लगा ली है। अब देखिए प्लेट्स अच्छे से सेट हो गए हैं। यहाँ ऊपर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट करके निकाल देंगे, यानी कि ऊपर से हमें इसको एकदम बराबर कर लेना है। तो अब धोती का एक पीस बनकर बिल्कुल तैयार है। सेम ऐसे ही हमें ये दूसरा पीस भी बना के तैयार कर लेना है। दोनों पीसेस तैयार करने के बाद अब हमें इसको एक के ऊपर एक करके इस तरीके से रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हमने रखा है एक के ऊपर एक करके और सिलाई लगाकर हमें इसको जॉइंट कर लेना है। बीच में से जॉइंट करने के बाद अब देखिए धोती का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हमें चोली कट करनी है, तो हमने देखिए यहाँ पे जो बचा हुआ कपड़ा था वो ले लिया है। नीचे की तरफ से ये जो इंटरलॉक वाली साइड है यहाँ से हम कैप के लिए कपड़ा कट करेंगे और ऊपर की तरफ से ये जो कपड़ा बचा हुआ है यहाँ से हम चोली के लिए कपड़ा कट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक हम देखिए इसको मेज़र करेंगे, साढ़े छः इंच यानी कि सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे हमें मार्किंग करनी है और इस तरीके से इसकी जो चौड़ाई है वो हम वन इंच यानी कि एक इंच रखेंगे। अब हमें सारी मार्किंग्स को मिला लेना है और एक पीस कट करके निकाल लेना है। हमने देखिए चोली के लिए एक पीस कट करके निकाल लिया है। अब इसी टाइम हम कैप के लिए भी कपड़ा कट कर लेंगे। तो नीचे से देखिए ये इंटरलॉक वाली साइड है, मैं इसकी चौड़ाई आपको बता देती हूँ। तो इसकी जो चौड़ाई है वो देखिए साढ़े तीन इंच यानी कि थ्री पॉइंट फाइव इंच है। और इस तरीके से अब मेज़र करते हुए हमें दो इंच पे मार्किंग करनी है और इसको भी हम कट करके निकाल लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे ये एक्स्ट्रा कपड़ा बच गया है, इसको हमें साइड में हटा देना है। अब सबसे पहले हम कान्हा जी के लिए चोली बनाएंगे। तो यहाँ पे जो हमने कैप के लिए कपड़ा कट किया है इसको अभी हमें साइड में रखना है। और चोली में देखिए ऊपर और नीचे दोनों तरफ से ये कटिंग वाली साइड है, तो यहाँ से ऐसे रेशे निकलते रहते हैं जिससे कि ड्रेस बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है और इसका लुक भी अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए हम इसमें लेस लगाएंगे। तो मैंने देखिए ये वाइट कलर की पॉम पॉम लेस ले लिया है। आप देख सकते हैं ये कितनी सुंदर लेस है और मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाती है। जब भी मैं कान्हा जी के लिए विंटर स्पेशल या फिर समर स्पेशल ड्रेस बनाती हूँ तो ज़्यादातर मैं ये पॉम पॉम लेस या फिर थ्रेड लेस का ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि इन दोनों ही लेसेस का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। अब देखिए ऊपर की तरफ से ऐसे रखते हुए हमें यहाँ से यहाँ तक लेस लगानी है, साथ ही साथ इधर की तरफ से भी हम यहाँ से यहाँ तक ये लेस लगा लेंगे। लेस लगाने के बाद अब देखिए इसका लुक भी बहुत अच्छा लग रहा है और दोनों तरफ से ये लॉक भी हो गया है। अब हमें बीच में से एकदम बराबर करते हुए ऐसे इसको फोल्ड करना है और यहाँ सेंटर से कट करके दो पीसेस में हम डिवाइड कर लेंगे। दो पीसेस में डिवाइड करने के बाद अब हमें देखिए थोड़ा सा ध्यान देना है। पहले हम पलट कर इसको पीछे की तरफ से रखेंगे और दोनों तरफ से ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हल्का सा हमें एक के ऊपर एक करके रखना है, तो इसका शेप कुछ ऐसे बन जाएगा। अब हमें धोती ले लेनी है और जिधर की तरफ से हमने देखिए ऐसे करके फोल्ड किया है उधर की तरफ से ऐसे हम रखेंगे इसको यहाँ पे, और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर जॉइंट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सिलाई लगाकर एक पीस जॉइंट कर लिया है। अब इसी में हम दूसरा पीस इधर की तरफ से जॉइंट करेंगे, तो इसको भी हमें पलट कर पीछे की तरफ से रखना है और एक एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे दोनों तरफ से। फोल्ड करने के बाद इसका लुक ऐसे आएगा। अब इधर की तरफ से जहाँ से हमने फोल्ड किया है उधर से ही रखते हुए इसको भी हमें जॉइंट कर लेना है। दोनों पीसेस को हमने देखिए सिलाई लगा के जॉइंट कर लिया है। अब जब हम इसको सीधा करेंगे तो इसका लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। धोती में ही हमने देखिए चोली जॉइंट कर दी है और इसका लुक भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब हम इसमें डोरी लगाएंगे। तो मैंने देखिए ये सिल्वर कलर की रेडीमेड डोरी में से दो पीसेस कट कर लिए हैं। अगर आपके पास इसमें की डोरी नहीं हो तो आप खुद से डोरी बनाकर भी लगा सकते हैं, या फिर आप शॉर्टन रिबन या फिर टिश्यू रिबन भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे हम इसको ओपन करेंगे और जहाँ से हमने चोली जॉइंट की है दोनों कॉर्नर पे, वहीं से ऐसे हमें डोरी रखना है और इसको जॉइंट कर लेना है। आप चाहें तो सुई धागे से भी जॉइंट कर सकते हैं या फिर सिलाई लगा के भी दोनों तरफ से इस तरीके से डोरी जॉइंट कर सकते हैं।
डोरी लगाने के बाद अब ड्रेस कंप्लीट हो गई है। हम कान्हा जी की कैप बनाएंगे। कैप बनाने के लिए मैंने देखिए जो पीस कट करके रखा था उसको ले लिया है। अब हमें सेंटर से इसको एकदम बराबर करते हुए फोल्ड करना है और किनारे से सिलाई लगाकर हम दोनों पीसेस को जॉइंट कर लेंगे। किनारे से जॉइंट करने के बाद अब यहाँ ऊपर की तरफ से देखिए ये जो कटिंग वाली साइड है उधर से हमें सुई धागे से इसको टक करना है। तो मैंने यहाँ पे ये सुई धागा ले लिया है और ऊपर से थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए फिर हम इस तरीके से छोटे-छोटे से इसमें टाँके लगाएंगे। ऐसे ही हम ये पूरा सर्कल कंप्लीट कर लेंगे। सर्कल कंप्लीट करने के बाद टाइट करके हमें इसको खींचना है और दो तीन बार अच्छे से हम इसमें धागा लपेटेंगे और अब हमें लॉक कर लेना है। टाइट करके हमने इसको लॉक कर लिया है। अब यहाँ ऊपर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट करके निकाल देंगे। हमें ध्यान रखना है सिलाई जो हमने लगाई है यानी कि लॉक किया है वो नहीं कटना चाहिए। एक्स्ट्रा कपड़ा हम सिर्फ कट करेंगे। कट करने के बाद अब हमें इसको पलट कर सीधा कर लेना है। सीधा करने पे देखिए कैप का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। नीचे की तरफ से ये इंटरलॉक वाली साइड है जिसकी वजह से कैप और भी ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब हमारे कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस और कैप बनकर बिल्कुल तैयार है।